Welcome back to the channel everyone. I hope you guys you doing absolutely fine. Smartphone industry में कंपटीशन कितना तेज है ये चीज़ तो आप अच्छे से जानते होंगे। कोई ब्रांड कैमरा सेंसर को लेकर कंपटीशन कर रहा है तो कोई ब्रांड प्रोसेसर को लेकर कंपटीशन कर रहा है, लेकिन अब जो कंपटीशन शुरू होने वाला है वो है 5G smartphone को लेकर। हर smartphone brand 5G smartphone launch करने की तैयारी में है। आज तक आपने देखा होगा Xiaomi के फ़ोन को Realme competition देता है और Realme के smartphone को Xiaomi competition देता है, लेकिन अब कंडीशन धीरे-धीरे चेंज होने वाली है। इन दोनों ब्रांड को कंपटीशन देने के लिए माइक्रोमैक्स ने धीरे-धीरे अपने कदम मार्केट में रखना शुरू कर दिया है। इतना ही नहीं, 5G smartphone के कंपटीशन में मोटोरोला, वन प्लस, सैमसंग ये सारी ब्रांड्स के 5G smartphone बहुत ही जल्द आपको देखने को मिल जाएंगे। बस इंतजार है सही वक्त का। तो ये जो भी 5G smartphone india में लॉन्च होने वाले हैं उनके बारे में मैं आपको पूरी तफसीर से बताऊंगा, तो इसी बात पर वीडियो को लाइक कर देना। और वीडियो में आपके लिए इंटरेस्टिंग फैक्ट हैं जिसे सुनकर आपके मुंह से कुछ ऐसे वर्ड्स निकलेंगे, क्या ऐसी भी चीजें होती हैं धरती पर। लेकिन शुरुआत करते हैं upcoming 5G smartphone से। सबसे पहली चीज़, आप में से काफ़ी सारे लोग 4G smartphone को काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहे हैं। क्या आपको 4G का नेटवर्क ठीक तरीके से मिलता है? और अगर मिलता भी है तो क्या ठीक तरीके से 4G की स्पीड आती है? मेरे ख्याल से जितनी 4G की एक्चुअल स्पीड होनी चाहिए उतनी स्पीड तो नहीं मिलती होगी। तो ज़रा इन नेटवर्क कंपनियों को 5G network launch करने से पहले 4G network की स्पीड को ठीक कर लेना चाहिए। एक smartphone यूज़र अपने कीमती पैसे आपको देकर आपसे इंटरनेट प्लान खरीद रहा है तो आपकी भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है यूज़र को अच्छी इंटरनेट स्पीड और अच्छा नेटवर्क प्रोवाइड किया जाए। ये चीज़ पर आपकी क्या राय है नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। सबसे पहला smartphone है माइक्रोमैक्स की तरफ से, जिसका नाम है माइक्रोमैक्स इन नोट 1 प्रो। ये smartphone किसी और नाम से भी लॉन्च हो सकता है, खैर नाम जो भी हो उसे हमें कोई लेना देना नहीं है। हमें फ़ोन अच्छा चाहिए और प्राइस काफ़ी एग्रेसिव होनी चाहिए। ये फ़ोन का सीधा कंपटीशन होगा Realme X7 series के साथ और redmi note 10 series के साथ, जहां पर लीक्स के अकॉर्डिंग 6.81 इंच की फुल HD plus IPS display होगी। MediaTek Dimensity 800 processor होगा जो 7 नैनोमीटर आर्किटेक्चर पर बेस्ड हैं, मतलब काफ़ी ज़्यादा पावर एफिशिएंट प्रोसेसर हैं। इतना ही नहीं, ये प्रोसेसर 5G network को भी सपोर्ट करता है। साथ ही साथ ये फ़ोन दो वेरिएंट्स के साथ लॉन्च होने की उम्मीद है, सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal storage, और जो दूसरा वेरिएंट होगा एट जी बी रैम और one twenty eight G B internal storage. और सबसे बड़ी चीज़, ये फ़ोन में आपको स्टॉक एंड्रॉइड मिल जाएगा और वहाँ पर आपको कोई भी ऐड या फालतू के ब्लॉटवेयर देखने को नहीं मिलेंगे, तो इस चीज़ को आप सिक्योर बोल सकते हैं। जबकि दूसरी ओर Xiaomi और Realme में आपको कस्टम यूआई देखने को मिलता है, जहां पर काफ़ी सारी ऐड और ब्लॉटवेयर देखने को मिल जाते हैं।
जिससे smartphone यूजर पूरी तरीके से डिस्टर्ब हो जाता है, जबकि माइक्रोमैक्स के फ़ोन में स्टॉक एंड्रॉइड होने की वजह से ऐसी दिक्कत नहीं है। तो ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है माइक्रोमैक्स के पास। कैमरा सेक्शन की बात की जाए तो लीक्स के अकॉर्डिंग रियर साइड पर क्वाड कैमरास का सेटअप होगा। 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर, 8 मेगापिक्सल का ultra wide angle lens, 2 megapixel का मैक्रो लेंस और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर। इसके अलावा 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। बैटरी कैपेसिटी की बात की जाए तो 4300 mAh की बैटरी होगी और साथ में 22 वॉट की फास्ट चार्जिंग। प्राइस पॉइंट की बात की जाए तो ये फोन 20,000 के आसपास लॉन्च होने की पूरी उम्मीद है। बाकी दोस्तों आप बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में कंपटीशन को देखते हुए माइक्रोमैक्स को इस फोन की क्या प्राइस रखनी चाहिए और माइक्रोमैक्स ये स्पेसिफिकेशन के साथ ये फोन को लॉन्च करता है तो क्या आप ये फोन लेना पसंद करोगे? नीचे कमेंट सेक्शन में आपकी वैल्यूएबल फीडबैक ज़रूर से बताना, आपकी वैल्यूएबल फीडबैक बहुत ही ज़्यादा मैटर करती है। नेक्स्ट smartphone है Xiaomi की तरफ से Redmi 10X Pro 5G। ये phone Xiaomi Realme X7 series को कंपटीशन देने के लिए इंडिया में लॉन्च कर सकता है, ऐसे स्ट्रॉन्ग रूमर्स हैं। जहां पर 6.57 इंच की full H D plus AMOLED display, MediaTek Dimensity 820 processor जो कि 5G network को भी सपोर्ट करता है, 48 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरास का सेटअप, 20 मेगापिक्सल का selfie camera, in display fingerprint scanner, 4520 mAh की बैटरी, 33 वोट की फास्ट चार्जिंग। ये फोन काफी इंटरेस्टिंग है, सब कुछ डिपेंड करता है प्राइस पर। Xiaomi इस फोन को Realme X7 Pro से कंपटीशन करने के लिए किस प्राइस पॉइंट पर लॉन्च करता है, ये चीज काफी इंटरेस्टिंग होगी। बाकी दोस्तों आप बताइए आप कौन से फोन के लिए एक्साइटेड हैं, Realme X7 Pro या फिर Redmi 10X Pro 5G। Next smartphone है Xiaomi की तरफ से redmi note 10 5G, जहां पर होगा MediaTek 800U processor जो 5G network को सपोर्ट करता है। 6.53 इंच की full HD plus IPS display, 22.5 watt की फास्ट चार्जिंग, 4900 mAh की बैटरी, रियर साइड पर 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर और ये फोन की प्राइस 17,000 के आसपास होगी। यहाँ पर एक और चीज़ है, आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को नहीं मिलेगी, आईपीएस पैनल के साथ 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा। तो फिलहाल के लिए ये चीज़ें सामने आई हैं। जैसे ही कुछ और चीज़ें कंफर्म होती हैं तो मैं आपको ज़रूर से अपडेट करूंगा। आप ये चीज़ मान के चलिए, Redmi Note 10, Redmi Note 10 Pro और Redmi Note 10 Pro Max ये फ़ोन अब ज़्यादा दूर नहीं है, बहुत ही जल्द इंडिया में लॉन्च होंगे। सर्टिफिकेशन भी इनको मिल चुका है। पहले ये फ़ोन चाइना में लॉन्च होंगे और उसके बाद इंडिया में भी लॉन्च होंगे।
ये smartphone Realme की ओर से काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग smartphone है। Realme 7 में जो भी कमियां रह गई थी उन कमियों को दूर करके Realme X7 के नाम से ये फ़ोन को लॉन्च किया जाएगा। यहाँ पर आपको 6.4 इंच की एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी फुल एच डी प्लस रिजोल्यूशन के साथ। रिपोर्ट्स की माने तो Realme की ओर से ये पहला सस्ता 5G smartphone होगा जहां पर आपको MediaTek Dimensity 800 processor देखने को मिलेगा जो 7 नैनोमीटर आर्किटेक्चर पर बेस्ड हैं। ये फोन दो वेरिएंट्स के साथ लॉन्च हो सकता है, सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal storage, eight G B RAM और one twenty eight G B internal storage. Rear side पे 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरास का सेटअप होगा और 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा, 4300 एम एच की बैटरी और 65 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग, जो इस फोन को तकरीबन 33 मिनट में फुल चार्ज कर देगा। इतना ही नहीं, ये फोन में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिल जाएगा। प्राइस पॉइंट की बात करें तो ये फोन की स्टार्टिंग प्राइस 20,000 के आसपास रह सकती है। अगला smartphone है OnePlus Nord N10 5G। अगर आपका बजट एक smartphone लेने के लिए 20,000 के आसपास है तो इस फोन का आपको ज़रूर से वेट करना चाहिए। OnePlus की तरफ से ये काफ़ी इंटरेस्टिंग smartphone है। यहाँ पर आपको 6.49 इंच की full H D plus super AMOLED display देखने को मिलेगी 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ। Qualcomm Snapdragon 690 5G processor और 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरास का सेटअप। मतलब OnePlus में ये पहला ऐसा smartphone होगा जहां पर आपको 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरास का सेटअप देखने को मिलेगा सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal storage के साथ। अगर आपका बजट 20,000 के आसपास है और आप OnePlus का कोई फोन लेना चाहते हैं तो इस फोन का जरूर से वेट करना चाहिए। बाकी दोस्तों, क्या आप इस फोन के लिए एक्साइटेड हैं या नहीं, नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर से बताना। अगला smartphone है Realme X7 Pro। ये smartphone Realme की ओर से काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग फ़ोन है। मैं आपको ऐसा क्यों बोलता हूँ तो Realme 7 Pro में जो भी कमियां रह गई थी उन कमियों को यहाँ पर मोस्ट ऑफ बेसिस पर सॉल्व कर दिया गया है। 6.55 इंच की full H D plus super AMOLED display और साथ में 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। काफ़ी सारे लोगों की डिमांड थी सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ उन्हें 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट चाहिए, तो फाइनली Realme ने इन दोनों चीज़ों का कॉम्बिनेशन इस फोन में ऑफर कर दिया है। प्रोसेसर की बात करूं तो यहां पर दो रिपोर्ट सामने आई हैं। एक रिपोर्ट्स का ये कहना है ये smartphone Qualcomm Snapdragon 765G के साथ होगा, जबकि दूसरी रिपोर्ट्स का ये कहना है ये फोन MediaTek Dimensity 1000 plus के साथ होगा। रियर साइड पर क्वाड कैमरास का सेटअप होगा, 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर, 8 मेगापिक्सल का ultra wide angle lens, 2 megapixel का मैक्रो और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर। इसके अलावा सेल्फी कैमरा 32 मेगापिक्सल का।
बैटरी कैपेसिटी की बात करें तो यहाँ पर साढ़े चार हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी होगी और साथ में 65 वोट की फास्ट चार्जिंग। फ़ोन काफ़ी अच्छा है, डिपेंड करता है प्राइस पर। मेरे अकॉर्डिंग अगर रियलमी ये smartphone को पच्चीस हज़ार के प्राइस रेंज में लॉन्च करता है तो काफ़ी सारे लोग वन प्लस नॉर्ड को छोड़कर यही फ़ोन लेना पसंद करेंगे। बाकी दोस्तों आप बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में कंपटीशन को देखते हुए रियलमी को इस फ़ोन की क्या प्राइस रखनी चाहिए। नीचे कमेंट सेक्शन में आपकी वैल्यूएबल फीडबैक ज़रूर से बताना, क्योंकि आपकी वैल्यूएबल फीडबैक बहुत ही ज़्यादा मैटर करती है। नेक्स्ट smartphone है पोको की तरफ से। ऐसे स्ट्रॉन्ग रूमर्स हैं पोको F2 को स्किप करके पोको F3 को लॉन्च किया जाएगा। खैर फोन जो भी हो, नाम से हमें कोई लेना देना नहीं है, हमें तो मतलब है एक अच्छा फ़ोन होना चाहिए और फ़ोन की प्राइस काफ़ी एग्रेसिव होनी चाहिए। यहाँ पर आपको सबसे कम प्राइस में Qualcomm Snapdragon 865 plus processor मिल सकता है और जो चीज़ें सामने निकल कर आ रही हैं उसके मुताबिक Qualcomm Snapdragon 865 plus के साथ सबसे कम प्राइस में इसी फ़ोन में देखने को मिलेगा। और जो भी कमियां पोको F1 में रह गई थी उन कमियों को यहाँ पर दूर करके ये smartphone को लॉन्च किया जाएगा। नेक्स्ट smartphone है मोटोरोला G 5G। ये smartphone मोटोरोला की तरफ से काफ़ी इंटरेस्टिंग smartphone है। ये फ़ोन BIS certification पर लिस्ट हो चुका है, यानी कि ये फ़ोन अगले एक महीने में इंडिया में लॉन्च होने की पूरी उम्मीद है। 6.61 इंच की full H D plus I P S display, Qualcomm Snapdragon 755G processor, 5G network का सपोर्ट भी होगा, 5000 एम एच की बैटरी, 20 वोट की फास्ट चार्जिंग, 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर। सबसे बड़ी चीज़, ये फ़ोन स्टॉक एंड्रॉइड के साथ होगा, यानी कि no bloatware, no ad, only clean user interface. Price point की बात की जाए तो ये फ़ोन 18,000 के आसपास लॉन्च होने की पूरी उम्मीद है। नेक्स्ट smartphone है रियलमी की तरफ से रियलमी 8 और रियलमी 8 प्रो। इन दोनों फ़ोन को सर्टिफिकेशन मिल चुका है, बस यही डिटेल सामने आई है। जैसे कुछ और कंफर्म होता है तो मैं आपको ज़रूर से अपडेट करूंगा। तो ये है वो 5G smartphone जो इंडिया में लॉन्च होने की तैयारी में है। आप कौन से फ़ोन के लिए एक्साइटेड हैं नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। अब हम बात करते हैं इंटरेस्टिंग फैक्ट के बारे में जो आप में से कुछ लोग शायद जानते भी होंगे। साल 2018 का जो December का महीना था वो धरती के लिए सबसे खतरनाक महीनों में से एक था, क्योंकि साल के इस महीने में आसमान में धरती के सामने ही एक ऐसा स्पेस जो इतनी जोर से एक्सप्लोड हुआ, जो हिरोशिमा की घटना घटी थी उससे 10 गुना ज्यादा एनर्जी के बराबर एनर्जी को एटमॉस्फेयर में रिलीज कर दिया। ये धरती के लिए बहुत ही भयंकर घटना थी और इस टाइप की जो चीज़ें होती हैं धरती के सामने कुछ गुजरना और एटमॉस्फेयर में एक्सप्लोड होना, और वो भी काफ़ी इंटेंसिटी के साथ, ये जो चीज़ें हैं वो सेंचुरी में 2 से 3 मरतबा होती हैं।
फैक्ट नंबर टू, सबसे बेस्ट जो सेलिंग फ़ोन था पूरे हिस्ट्री का वो है नोकिया 1110 और उसके 250 मिलियन यूनिट सोल्ड हुए थे। और उसके बारे में जो सबसे अमेजिंग फैक्ट है, आज तक का सबसे ज़्यादा सॉलिड फ़ोन है, यानी कि अपने ज़माने का एक मास्टरपीस था। क्या ये फ़ोन आपने कभी यूज़ किया है? कुछ यादें हो तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में शेयर करना। उम्मीद है आपको इस वीडियो से कुछ हेल्प मिली होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। साथ में प्रेस कीजिए बेल आइकॉन को ताकि आपकी कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thanks for watching. मिलते हैं एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना और अपने चाहने वालों का।